हेलो डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। डियर स्टूडेंट्स, आज की video class 11th English compulsory के स्टूडेंट्स के लिए रहने वाली है। आज की इस वीडियो में आपको मिलने वाला है ओरिजिनल प्रश्न पत्र, जो कि अर्धवार्षिक परीक्षा के लिए रहने वाला है। स्टूडेंट्स, इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। ये जो ओरिजिनल अर्धवार्षिक परीक्षा का प्रश्न पत्र है, इसको पूरे को मैं सोल्व भी करवाने वाला हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इसी तरह की और वीडियोज़ आपको और सब्जेक्ट की चाहिए प्रश्न पत्र से संबंधित, तो आप बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा। तो स्टूडेंट्स, इस समय राजस्थान में जो अर्धवार्षिक परीक्षाएं चल रही है उसमें सबसे पहला जो पेपर है 11th का, वो इंग्लिश कंपलसरी का है और उसका पेपर मैं आपके सामने रख रहा हूँ और उसके उत्तर भी आपके सामने रखे जाएंगे, तो आप लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो देखिए स्टूडेंट्स, अर्धवार्षिक परीक्षा का जो पेपर चल रहा है उसमें 3 घंटे 15 मिनट मिल रहे हैं और जो पेपर जो आएगा वो 70 नंबर का आएगा। अब देखिए, सबसे पहले सेक्शन ए है रीडिंग सेक्शन। तो रीडिंग सेक्शन के अंदर स्टूडेंट्स अपन बात करें, पहले एक पैसेज दिया होगा, आप देख सकते हो how yoga heals chapter से, ये 12th class के अंदर था, उस चैप्टर से ये पैसेज दे रखा है। इसके नीचे कुछ क्वेश्चन भी दे रखा है। पहला जो क्वेश्चन आया है वो स्टूडेंट्स आप देख सकते हो कि कॉर्टिसोल is, cortisol क्या है। तो स्टूडेंट्स आप देख सकते हो कि कॉर्टिसोल क्या है। तो यहाँ पे कॉर्टिसोल किसका नाम है, एक हार्मोन का नाम है। तो पहले का उत्तर क्या हो जाएगा, कॉर्टिसोल एक हार्मोन का नाम है। दूसरा देखिए, how does the normal level of cortisol help us, कि नॉर्मल लेवल पे कॉर्टिसोल हार्मोन है वो हमारी हेल्प कैसे करता है। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स आप देख सकते हो कि नॉर्मल लेवल के ऊपर it helps, ये हेल्प करता है to maintain an active healthy body. तो ये आंसर इसका हो जाएगा दूसरे का। तीसरा देखिए, what are the bad effects of high level of cortisol, कि जो हाई लेवल में अगर कॉर्टिसोल हार्मोन आ जाए तो उसके बैड इफेक्ट क्या है। तो स्टूडेंट्स सीधा दे रखा है कि high levels of cortisols can also increase your heart rate, आपकी हार्ट रेट को बढ़ा सकता है, ब्लड प्रेशर को बढ़ा सकता है और कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड लेवल को भी बढ़ा सकता है। तो तीसरे का ये हो गया। आगे देखिए, how do the by products of cortisol affect our body, हमारे कॉर्टिसोल के जो बाई प्रोडक्ट है वो हमारे बॉडी को कैसे इफेक्ट करता है। तो स्टूडेंट्स देखिए, इसके जस्ट आगे ही उत्तर दे रखा है कि the by products of cortisol act as sedatives which can lead to change in mood, specially to feeling of depression. तो ये देखिए, शुरुआत के ये जो तीन हैं वो चार पर्सन है वो आपको पहले पैराग्राफ के अंदर मिल गए हैं। अब आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स। अब आगे देखिए, हाउ इज़ योगा हेल्पफुल, अगला प्रश्न है कि how is yoga helpful, yoga helpful कैसे है या कैसे हील करती है हमारी बॉडी को। तो यहाँ पे देखिए योगा है वो क्या करती है, यहाँ पे इसके अंदर दे रखी है, सीधा उत्तर दे रखा है, एम्फेसिस करता है long deep breathing and conscious. तो ये आप देख सकते हो, इसके ऊपर जो लाइन दे रखी है वो भी आप लिख सकते हो। उसके बाद देखिए डिक्रीज, डिक्रीज का अपोजिट क्या होगा, तो स्टूडेंट्स डिक्रीज का जो अपोजिट होगा वो इंक्रीज होगा। डिक्रीज का अपोजिट क्या होगा, इंक्रीज होगा। आप देख सकते हो I N C R E A S E. उसके बाद देखिए टू मच, टू मच का क्या होगा, टू मच का सिनोनिम्स होगा एक्सेसिव। टू मच का सिनोनिम्स क्या होगा, एक्सेसिव होगा। ऊपर ही ऊपर दे रखा है दूसरी लाइन में, आप अच्छे से पैराग्राफ को देख लेना। तो यहाँ पे देखिए ये दूसरी लाइन में जो दे रखा है टू मच का एक्सेसिव होगा, क्या होगा, एक्सेसिव। तो ये रहा आपका पहला पैसेज। अब आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स, दूसरा देखिए ऐसे ही एक पैसेज दे रखा है और बहुत ही शानदार पैसेज है। इसके आंसर भी एकदम सीधे सीधे आपको प्रश्न पत्र में मिल जाएगा। इसमें एक ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है और वह ऑब्जेक्टिव टाइप क्या है, ऊपर ऊपर देखिए वी डू नॉट वांट, हम नहीं चाहते हैं। हम क्या नहीं चाहते हैं, प्योर वाटर चाहते हैं, प्योर लव भी चाहते हैं, प्योर हार्ट भी चाहते हैं। हम जो नहीं चाहते वो इम्प्योर एयर नहीं चाहते। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही हो जाएगा। बाकी स्टूडेंट्स ये बहुत ही शानदार प्रश्न है, आप अच्छे से पैसे से छांट सकते हो। अब देखिए हार्मफुल का क्या होगा, हार्मफुल का सिनोनिम्स लिखना है। हार्मफुल का इंजूरियस इसमें दे रखा है, I N J U R I O U S, injurious क्या हो जाएगा, इंजूरियस। सेल्फिश का अपोजिट क्या हो जाएगा, अनसेल्फिश। पहले क्या लगा देना है, अन लगा देना है, अनसेल्फिश, ठीक है, अनसेल्फिश। तो इंजूरियस और इसका क्या हो जाएगा, अनसेल्फिश। अब स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं। देखिए राइटिंग सेक्शन में जो राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक गेम चला था उसके ऊपर क्या आ गई, रिपोर्ट आ गई। ऑप्शन में देखिए एक दूसरा आ गया कि आपने कैसे अपने पुअर स्टूडेंट्स की हेल्प की। उसके बाद देखिए आर्टिकल है the habit of reading newspaper, option में स्पीच है रेन वाटर हार्वेस्ट पे। उसके बाद देखिए लेटर दे रखा है, दो लेटर में से आपको एक करना है। अब स्टूडेंट्स बात करते हैं ग्रामर की। ग्रामर में देखिए पहले में आएगा आई सा, क्या आएगा, एस ए डब्ल्यू, आई सा। दूसरों में, दूसरे में स्लो एंड स्टेडी विन के आगे क्या लग जाएगा, विंस। दूसरे में क्या आएगा, विंस। तीसरे में द ट्रेन हैज अराइव्ड, क्या आएगा, the train has arrived, has arrived, ठीक है। और उसके बाद it is time you start, तो स्टार्ट का स्टार्ट ही आएगा हेमंत। और पांचवें में आएगा हैज बीन लिविंग, क्या आएगा, हैज बीन living, has been living, has been living आएगा। उसके बाद गेट, गेट का क्या बन जाएगा, गोट बन जाएगा, जी ओ टी। तो इस तरह से ये करेक्ट फॉर्म हो गई। अब देखिए आगे मॉडल दे रखे हैं, मॉडल भी बहुत शानदार है। पहले में जो आएगा I can solve, पहले में क्या आएगा कैन, दूसरे में क्या आएगा कुड, दूसरे में आएगा कुड, तीसरे में आएगा मे, कैन कुड मे, और चौथे में आएगा वुड। तो स्टूडेंट्स ये आपके मॉडल बहुत ही शानदार। देखिए she is a European, determiners है ए आएगा, इसमें एनी आएगा, दूसरे में क्या आएगा एनी, तीसरे में क्या आएगा द, तीसरे में द, और शी हैजंट एनी फ्रेंड, इसमें क्या आएगा एनी। तो ये आपके डिटर्मिनर्स हो गए। अब देखिए स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं। आगे नोवा जो है उसके अंदर देखिए पैसेज दे रखा है आपकी बुक से। पहला दे रखा है what is the name of the chapter, chapter का नाम क्या है। चैप्टर का नाम ये जो पैसेज दे रखा है कौन से चैप्टर से आया है, portrait of a lady chapter से आया है। कौन से से आया है, portrait of a lady. Who used to wake up the writer, कौन आदि था राइटर को जगाने के लिए, तो राइटर्स ग्रैंड मदर। दूसरे का क्या आ जाएगी, ग्रैंड मदर। और आगे बाद में देखिए when did she sing her mountainous song, तो लास्ट ही लास्ट लाइन देखिए, she sang her mountainous song while she was bathed her, ठीक है। तो ये इस तरह से। अब आगे देखिए ये जो है अगला पैसेज ऑप्शन में है, तो ऑप्शन के अंदर जो दे रखा है इसके उत्तर आपको इस पैसेज में मिल जाएंगे। और एक इसमें पूछा गया है वन वर्ड कि एक पर्सन जो लीगल राइट करता है किसी व्यक्ति की प्रॉपर्टी मनी ये प्राप्त करने का जब उसकी मौत हो जाती है, तो इसका वन वर्ड आएगा हेयर, H E I R. अब आगे देखिए दसवां प्रश्न है आपकी बुक से, क्वेश्चन छोटे छोटे दे रखे हैं, देखिए हु से स्टार्ट होने वाले एक एक वर्ड के आप अच्छे से कर सकते हो। ग्यारहवा देखिए, ग्यारहवा पोइम से दे रखा है, जैसे लेबर्नम टॉप वाला ये पोइम आ गई, और एक ये दूसरी पोइम आ गई अनवांटेड गर्ल से आ गई, ये गर्ल वाले से आ गई। अब देखिए laburnum top, name the poem and poet, laburnum poem से लिया गया है, उसके पोइट का नाम लिखना है, उसकी कंडीशन कैसे थी लेबर-, लेबर्नम टॉप की शुरुआत में वो लिखनी है। तो इस तरह से देखिए ये बारहवां प्रश्न आ गया बीस से पच्चीस वर्ष वाले, और ये तेरहवां प्रश्न जिसमें दो दे रखे हैं, और चौदहवां जिसमें ये तीन प्रश्न दे रखे हैं। तो इस तरह से ये पेपर आपका पूरा हुआ। स्टूडेंट्स उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। और अगर दूसरे सब्जेक्ट के मॉडल पेपर चाहिए, ये अर्धवार्षिक परीक्षा के originalpaper चाहिए तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा।